Hello guys, welcome back my YouTube channel kaise Kare 786। इस चैनल पर आपको नई नई योजनाओं के बारे में बताते रहते हैं और साथ ही आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं fertilizer licence या pesticide licence या सीड licence. अगर आप बनवा रहे हैं या अप्लाई किया है तो उसका status kaise check करेंगे, बना है या नहीं बना, अप्रूव हुआ या नहीं हुआ। तो इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे हमारा licence बना है या नहीं बना, अप्लाई हुआ है या नहीं हुआ। सारे डाउट आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाने वाले हैं, तो वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे। वीडियो स्किप कर देते हैं और बाद में comment करते रहते हैं कि वीडियो में मतलब समझ नहीं आया, तो इसलिए वीडियो को पूरे ध्यान के साथ देखें। आपके जितने भी licence हैं वो सारे इसमें हम क्लियर कराने वाले हैं कि बने हैं या नहीं बने हैं। आप अपने मोबाइल या डेस्कटॉप, लैपटॉप जो भी है उसमें एक ब्राउज़र ओपन करेंगे, सर्च बार में लिखेंगे U dot P dot agri licence system. देखिए मैंने स्क्रीन पर आपको बड़ा-बड़ा दिखा दिया है, ठीक इसी तरह से आपको लिखना है। और अगर इस वेबसाइट का यूज़ आप मोबाइल फ़ोन में कर रहे हैं तो थ्री डॉट पर जाकर डेस्कटॉप मोड पे कर लेंगे, जिससे कि ये वेबसाइट फिर इसी तरह से ओपन होगी। सर्च करेंगे, अब कुछ इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले वाला लिंक मिलेगा आपको, U dot P dot agri licence system. इस पर एक बार क्लिक करेंगे। अब ये इस तरह से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वेबसाइट ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको काफ़ी चीज़ें इसमें देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि seeds में apply for new dealer licence, apply for new state level trading licence, या आपका रिन्यूअल फॉर डीलर licence या renewal for state level licence, जो भी है आपका pesticide में हो, apply for new dealer licence या fertilizer में हो। अब देखिए जितने भी खाद्य पदार्थ आते हैं वो सभी fertilizer licence में आते हैं, और जितनी भी मतलब दवाइयाँ आती हैं वो सभी pesticide में आती हैं। इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखेंगे। आपको अगर आप खाद बीज का काम करने जा रहे हैं तो ये तीनों licence आपको ज़रूर बनवाने हैं। सीड जो बीज का होता है, और उसके बाद pesticide और fertilizer, तीनों अलग-अलग licence होते हैं। ये तीनों आपको बनवाने होंगे। इसको बनवाने के लिए बीएससी एग्रीकल्चर से होना अनिवार्य है।
status की बात करेंगे, status किस तरह से check करते हैं। अब देखिए इसमें तीनों licence का डैशबोर्ड दिखाया गया है, seeds, pesticide dashboard count और उसके बाद है fertilizer डैशबोर्ड काउंट। तो आप जिस भी चीज़ का licence check करने वाले हैं, इसमें fertilizer हो या पेस्टिसाइड हो या फिर आपका seeds का हो, जो भी आपका licence है उसी के सामने यहाँ पर देखिए, जैसे कि हम इसमें सबसे पहले आपको fertilizer का दिखाते हैं जिसमें खाद आता है। सभी तरह के खाद इसमें आ जाते हैं। जी देखिए यहाँ पर दिया गया है टोटल एप्लीकेशन रिसीव, तो इसमें जो एप्लीकेशन रिसीव है वो ये है, इस डीलर licence के लिए ये है और स्टेट लेवल का नीचे देखने को मिल जाएगा। इसी के सामने देखने को मिलेगा व्यू रिपोर्ट, इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप मतलब अपनी शॉप कर रहे हैं तो इसमें डीलर licence पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको यूपी के जितने भी ज़िले हैं उन सभी का नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आप जिस भी ज़िले से हैं अपने ज़िले के आगे, जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि यहाँ पर दिया गया है आगरा, आगरा के आगे टोटल licence है तेरह सौ नवासी, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए कुछ इस तरह से ये पेज ओपन होगा, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पर सबसे शुरू में आपको एप्लीकेशन आईडी देखने को मिलेगी, उसके बाद एप्लीकेंट नेम, उसके बाद licence, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर देखने को मिलेगा, डिस्ट्रिक्ट देखने को मिलेगा, उसके बाद एड्रेस देखने को मिलेगा और यहाँ पर status आ जाएगा। तो यहाँ पर अपना नाम फाइंड करेंगे। लिस्ट काफ़ी लंबी चौड़ी होती है, ये मैंने सिक्योरिटी रीज़न की वजह से हाइड कर रखा है। आप जब check करेंगे तो एकदम साफ सही से दिखाई देगा। ये देखिए काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट होती है। बैक करेंगे। अब अगर आपका यहाँ पर नाम शो कर गया है तो आगे आएंगे डीलर licence में, मतलब यहाँ पर दिया गया है टोटल एप्लीकेशन अंडर वेरीफाई, जो वेरिफिकेशन में है अभी वो यहाँ पर मिलेंगे आपको। इस पर क्लिक करके थोड़ा सा वेट करेंगे और अपने ज़िले के आगे जो भी संख्या रहेगी, जैसे कि इसमें आगरा के आगे है दो सौ अठहत्तर, इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर अपना नाम check कर लेंगे। जैसे कि status में भी जो भी आपका मतलब status है वो यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। इसमें है status applicant application is under verification at D A O login, ये अभी अंडर वेरिफिकेशन में है। और कंप्लीट licence हो जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा टोटल licence जनरेट। जैसे कि हमारा ये था पेस्टिसाइड का, तो इसमें यहाँ पर दिया गया है टोटल licence जनरेट। जो भी licence यहाँ से इशू हुए हैं, जनरेट हो चुके हैं, वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे कि आगरा में है एक हज़ार चौरानवे, तो यहाँ पर लिस्ट कुछ खुल के आ जाएगी। ये अपना नाम फाइंड करेंगे और status में भी आपको, जैसे कि यहाँ पर status है, अभी पिछले बार मैंने भी दिखाया था आपको, उसमें status कुछ और था। इसमें मिलेगा licence generate successfully and transfer to the user dashboard on तेरह दिसंबर 2018। जिस डेट को आपका ये licence जनरेट होगा, इशू होगा, वो डेट आपको देखने को मिलेगी। और हमारे uttarpradesh के अंदर इसको पाँच साल के बाद रिन्यू कराना पड़ेगा। अब जैसे कि अगर आपका नाम यहाँ पर भी शो नहीं हो रहा है, सिर्फ यहाँ पर दिखाया है जैसे इसमें अंडर वेरिफिकेशन में, या फिर यहाँ पर देख लेंगे टोटल एप्लीकेशन रिजेक्ट, जो एप्लीकेशन मतलब रिजेक्ट हो चुकी हैं वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। इसमें ये एप्लीकेशन जो है सभी रिजेक्ट हो चुकी हैं, कुल मिला के ये सत्रह एप्लीकेशन रिजेक्ट हुई हैं। तो आप बहुत ही आसानी के साथ इस तरह से status check कर सकते हैं। साथ में आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आपका कोई सवाल है तो आप comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.